अब बहुत सारे बच्चे मुझे ये बोलते हैं कि भाई आपने IIT Delhi में Chemical Engg तो लिया, चलो ठीक है, बट डुअल डिग्री क्यों लिया? आप और भी डिपार्टमेंट्स ले सकते थे, लाइक टेक्सटाइल चार साल का होता था, बट आपने पाँच साल का कोर्स क्यों चूज़ किया? वेल, मेरा रीज़न ये था ना यार कि मुझे college में जब जाना है ना तो college में मैक्सिमम टाइम देना है अपने आप को ग्रो कराने में music के टर्म्स में, क्योंकि मैंने बचपन से सिर्फ पढ़ाई किया था, मेरे में अंदर कोई music का स्किल नहीं था, ना ही मुझे लोगों से अच्छे से बात करना आता था, ना ही मुझे वीडियो बनाना आता था, ना ही मुझे वीडियो एडिट करना आता था। तो I was like कि मैं college में जाके ना अपने आप को बहुत ग्रो कराऊंगा इन टर्म्स ऑफ स्किल्स, नई चीज़ें सीखूंगा, अपने आप पे टाइम दूंगा। और इसलिए मैं चाहता था कि मैं college में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँ, क्योंकि college में पढ़ाई के अलावा ऐसा कोई प्रेशर नहीं होता। मैंने सोचा कि यार जब तक मैं college में हूँ तो मेरे घर वाले भी मेरे पे प्रेशर नहीं डालेंगे कि यार तुम क्या कर रहे हो, पैसे कमा रहे हो या नहीं कमा रहे हो, क्योंकि ये सब टेंशन college में जनरली नहीं लेते पेरेंट्स भी। और वो भी अगर मैं IIT Delhi में हूँ तो ऑफकोर्स पेरेंट्स ऐसा टेंशन नहीं लेने वाले थे। और इसलिए to spend more and more time in college मैंने चार साल की जगह पाँच साल का कोर्स चूज किया, that was chemical dual degree. Now chemical engineering इसलिए क्योंकि मुझे केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा पसंद था, और मैंने ये भी सुना था कि केमिकल जो है ना एक बहुत ही रिलेटिवली ईजी चिल डिपार्टमेंट है, मतलब बहुत ज़्यादा आपका टफ करिकुलम नहीं होता है एंड जो कोर्सेज है वो थोड़े बहुत ईजी है। तो केमिस्ट्री पसंद था ही, डिपार्टमेंट भी ईजी था और पाँच साल का कोर्स भी मिल रहा था, इसलिए मैंने Chemical Engg लेने का डिसाइड किया IIT Delhi से। नाउ वंस अगेन मैं उन बच्चों में नहीं आना चाहता था जो कि college में चले आते हैं और ये क्या है कि यार मुझे तो अपने स्किल पे काम करना था और कुछ करना था, अपना पढ़ाई लिखाई छोड़ देते हैं। मुझे था यार कि मैं अगर IIT में जा रहा हूँ ना तो I will make the most out of it, I will make sure कि मेरा प्लेसमेंट सिक्योर रहे, ताकि पाँच साल के बाद अगर मेरा music वाला काम नहीं भी चले तो मुझे अच्छा जॉब तो जरूर मिल जाए। तो मैंने पाँच साल में ये मेक श्योर करा कि मेरा जो रेज्यूमे है, मेरा जो सीवी है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए। तो केमिकल डुअल के साथ साथ मैंने एक एडिशनल डिग्री करी, that was minor degree in business management. अब तुम बोलोगे ऐसा कैसे हो सकता है, क्या होता है, तो इसके ऊपर मैं अलग वीडियो बना दूंगा कि एक्चुअल में IITs में कैसे काम करता है ये सब। बट हाँ, मेरे पास करंटली तीन डिग्री है, that is B Tech and M Tech in chemical engineering and number three minor degree in business management. इसके साथ साथ मैंने college में ये मेक श्योर करा कि मेरा जो सीजीपी है वो कभी सेवन से नीचे ना जाए, ताकि प्लेसमेंट के टाइम में जिस भी कंपनी में बैठूं उसमें ईजिली शॉर्टलिस्ट हो जाए मेरा रिज्यूमे, क्योंकि जनरली उनका क्राइटेरिया होता है कि एटलीस्ट आपका सीजीपीए सेवन तो होना ही चाहिए in case of maximum companies. तो इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रख के मैं गया IIT Delhi chemical dual लेकर, अच्छे से पढ़ाई भी करी और साथ में अपने music पे भी फोकस किया। अब तुम बोलोगे भैया इसका क्या फ़ायदा हुआ? इसका फ़ायदा ये हुआ कि क्योंकि मैंने पाँच साल का कोर्स लिया था, मेरे पास ज़्यादा टाइम था college में रहने का, और उसी के कारण मुझे Ranveer Allahbadia that is Beer Biceps का कॉल आता है मेरे college के फिफ्थ ईयर में कि हाँ भाई मैं मुंबई में एक कंपनी शुरू कर रहा हूँ बिग ब्रेन, आ जाओ मेरे को फाउंडर बन जाओ। अब जस्ट इमेजिन करो अगर मेरा चार साल का कोर्स होता ना तो मैं जॉब कर रहा होता और शायद जॉब के बीच में मुझे उनका कॉल ही नहीं आता ये सोच के कि बंदा जॉब कर रहा है ऑलरेडी, या फिर मैं खुद जॉब छोड़ने के लिए हाँ नहीं कहता क्योंकि आप एक जॉब में कंफर्टेबल हो जाते हो और बीच में कोई बंदा बोल रहा है कि आ जा यार मेरा को फाउंडर बन जा, तो ऑफकोर्स आप थोड़ा सोचोगे। बट क्योंकि मैं फिफ्थ ईयर में था, मैंने जॉब ज्वाइन नहीं किया था, मेरे लिए वो डिसीजन बहुत ईजी था कि मैं मुंबई आके रणवीर के साथ काम करूँ। जिन लोगों को नहीं पता कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ तो इस वाली वीडियो को जरूर चेकआउट कर लेना। इसमें मैंने बताया कि how I co founded a company with Ranveer Allahbadia. देखा होगा तुमने इनको बहुत बार यूट्यूब पे, he is a very famous podcaster. तो वो क्या सीन है इस वीडियो को जरूर देखना, तुमको समझ में आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। लेकिन पहले इस वीडियो को कंप्लीट कर लो। इसके साथ साथ अगर मैं भी बात करूँ तो क्योंकि मेरा पाँच साल का कोर्स था, क्योंकि मैंने college में टाइम दिया अपने ऊपर स्किल्स को सीखने में, music सीखने में, videos editing सीखने में, वीडियो बनाना सीखने में, आज जाके मेरे यूट्यूब पे इतने सारे सब्सक्राइबर्स हैं इन दोनों चैनल्स पे, और स्पॉटिफाई पे 2.1 मिलियन मंथली लिसनर्स हैं विद सॉन्ग्स लाइक ख्वाब एंड मेरा सफर, जिसमें कि मिलियंस ऑफ स्ट्रीम्स हैं। इंस्टाग्राम पे भी जस्ट हमारा 500 के फॉलोअर्स कंप्लीट हुआ। और इन सारे प्लेटफॉर्म्स को बना करके हम ये कोशिश करते हैं कि हम लोगों की ज़िंदगी में खुशियाँ बांटें, खुशियाँ सॉन्ग्स के थ्रू बांटते हैं और गाइड करते हैं इस चैनल के थ्रू, लोगों को इंस्पायर करते हैं, थोड़े पैसे भी कमाते हैं, बहुत मजा आता है। अब तुम बोलोगे भैया आपने जब डिग्री खत्म की तो क्या आपको जॉब मिल गया था? तो हाँ भाई, मुझे जॉब मिल गया था। The job that I got was offering me twenty lakhs per annum का पैकेज इन गुड़गांव, एंड मैंने उसको ना बोल दिया था क्योंकि मैंने रणवीर के साथ कंपनी ज्वाइन कर ली थी मुंबई में, एंड साथ में मैं music भी कर रहा था। एंड उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब मुझे ये डिसीजन लेना था कि मुझे वो जॉब ज्वाइन करना है नहीं, I was making more money. अब ऐसे केस में मैंने उस जॉब को क्यों छोड़ दिया और क्यों मैंने ये सब करना शुरू कर दिया, ये कॉन्टेंट मेकिंग, सॉन्ग मेकिंग, क्या था रीज़न एक्चुअली मेरा? क्या मैं इनफ पैसे कमा भी रहा था या फिर मैंने एक हाई पेइंग जॉब को छोड़ के एक्चुअली कम पैसे के लिए मैं सेटल हो गया? इन सब चीज़ों को अगर तुमको जानना है तो इन दोनों वीडियोस को जरूर चेकआउट करना। मैंने डिटेल में बताया कि मैंने कैसे ये डिसाइड किया कि मुझे वो जॉब को छोड़ना है, तुमको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो ये था मेरा रीज़न कि क्यों मैंने IIT Delhi चूज़ किया और IIT Delhi में भी मैंने क्यों केमिकल डुअल डिग्री चूज़ किया। बट तुम्हारा केस बहुत अलग हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे फैक्टर्स के बारे में जिसको तुमको ध्यान में रखना चाहिए in case you want to decide कि तुमको किस college में एडमिशन लेना चाहिए और जिस भी college में एडमिशन लेना चाहिए वहाँ पे कौन सा डिपार्टमेंट तुमको चूज करना चाहिए। ओके गाइस, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, कुछ इंटरेस्टिंग तुमको बताना है मुझे। देखो, मार्केट में ना बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस आज के डेट में एग्जिस्ट करते हैं और बहुत लोग उसके अगेंस्ट है कि अरे यार इतने सारे प्राइवेट इंजीनियरिंग college खुल गए, बट द फैक्ट is कि सारे बच्चे IIT नहीं जा सकते और क्योंकि वो IIT नहीं जा सकते बट उनको इंजीनियरिंग करनी है, तो ऐसे में मार्केट में अच्छे प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस का होना बहुत ज़रूरी है। बट ये सच्चाई है कि बहुत सारे मार्केट में ऐसे प्राइवेट कॉलेजेस एग्जिस्ट करते हैं जो कि स्कैम है। तो ऐसे में तुमको पता कैसे चलेगा कि कौन सा college अच्छा है और कौन सा college बुरा है? That is where people like me come into picture. एक ऐसा ही college है न्यूटन स्कूल ऑफ टेक्नोलॉजी। अरे भैया आप न्यूटन के बारे में क्यों बात कर रहे हो, इतना स्पेशल क्या है इसके बारे में? वेल, स्पेशल ये है कि एक नया college है और क्योंकि ये नया है इसलिए तुम बच्चों को इसके बारे में अच्छे से नहीं पता है और इसके कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिसके कारण मुझे लगता है कि तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ के जो फाउंडर्स हैं ये दोनों के दोनों IIT रुड़की के ग्रेजुएट है, कुछ सालों तक जॉब भी किया और फाइनली इनको ये रियलाइज हुआ कि इनका जो कॉलिंग है ना वो ये है कि इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को बेटर करे। जो इंजीनियरिंग में फ्लॉज है कि सालों पुराना करिकुलम अब तक चलता आया है, इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग उनको ऑप्टिमाइज नहीं किया गया है, इनको लगा कि ये चेंज कर सकते हैं and this is where they decided कि वो अपना एक खुद का college शुरू करेंगे। मतलब जो प्रॉब्लम उन्होंने IIT रुड़की में खुद से फेस करी थी, उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो अपने college में इन प्रॉब्लम्स को आने नहीं देंगे। एंड इनका ये कहना था कि जो स्टूडेंट्स को चाहिए ना वो college उनको प्रोवाइड ही नहीं कर रही है और जो कंपनीज को चाहिए वो स्टूडेंट्स उनको प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट्स को वो college सिखा ही नहीं रही है। और इसीलिए उन्होंने अपने college का करिकुलम डिजाइन कराया है मांग के प्रोफेशनल से और इसलिए यहाँ पे उन सब्जेक्ट्स पे फोकस किया जाता है जिसका डिमांड मार्केट में है। न्यूटन स्कूल के बच्चे फर्स्ट ईयर से ही वो सारी चीजें पढ़ रहे होते हैं जिनकी जरूरत उनको इंडस्ट्री में काम करने के टाइम पड़ने वाली है, like hard core coding, like coding fundamentals, like AI workshop and mandatory internship exposure जो कि पेड होता है फर्स्ट ईयर में ही। For example, they are promoting entrepreneurship for students a lot with 1 crore worth का seed funding and mentorship for these students जो कि startup करना चाहते हैं by experts from the actual industry. Recently मैं इनके college भी गया था जहाँ पे इन्होंने मुझे एक पैनल डिस्कशन के लिए इनवाइट किया था इनके टेक्निकल फेस्ट न्यूट्रॉन में। And after talking to all these students, मैं तुमको यहाँ पे बैठ के फाइनली बता सकता हूँ कि ऑफकोर्स तुम्हारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं प्राइवेट कॉलेजेस के एंड ऑफकोर्स तुमको सारे कॉलेजेस को चेकआउट करना चाहिए।
तुमको देखना चाहिए कि तुम्हारे लिए सही ऑप्शन क्या है, बट डेफिनेटली उस लिस्ट में ना न्यूटन स्कूल ऑफ टेक्नोलॉजी को ज़रूर रखना, क्योंकि जहाँ पे बाकी इंजीनियरिंग कॉलेजेस अपने पुराने करिकुलम को आज तक चला रहे हैं, कुछ इनोवेशन है ही नहीं, ये कॉलेज ट्राई कर रहा है कि तुमको वो चीज़ प्रोवाइड करे जिसकी एक्चुअल में तुमको नीड पड़ने वाली है फर्स्ट ईयर से ही। तो मुद्दे की बात यह है कि मैंने तो इनके फेस्ट को एंजॉय किया, एज अ गेस्ट गया था तो बहुत ऐसे इज्जत मिल रही थी, बहुत मेहनत किया मैंने इस पॉइंट पे आने के लिए, हाँ जहाँ मुझे एज गेस्ट इन्वाइट किया जाए। रोबो सॉकर, ड्रोन रेस, सब कुछ देखा मैंने वहाँ पे। लेकिन तुम्हारे काम की बात यह है कि अगर तुम इस कॉलेज में एडमिशन चाहते हो तो उनका एंट्रेंस एग्जाम अभी हो रहा है, NSAT करके इनका एडमिशन टेस्ट होता है जो कि एक जून को होने वाला है, और इसका रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ मई। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तुम्हें कोई जरूरत नहीं कि मेरी बातों को तुम मानो, तुम आराम से इनके वेबसाइट पे जाओ, सारी चीज़ों को देखो, और इन सब चीज़ों को देखने के बाद I am sure कि तुमको ये रियलाइज हो जाएगा कि तुमको इस कॉलेज का एडमिशन टेस्ट तो जरूर देना चाहिए। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
इस वीडियो में मैं उन बच्चों के बारे में बात डेफिनेटली नहीं कर रहा जिनको अंडर वन थाउजेंड रैंक आने वाला JEE Advanced में, क्योंकि उनका IIT श्योर है। उस केस में तुमको बेस्ट कॉलेज और Branch तो मिल ही सकती है, तुम्हें तो बस ये सोचना पड़ेगा कि या फिर तुमको डिसेंट IIT टॉप Branch लेना है। बाकी बच्चों को मैं चार पॉइंट्स एंड टिप्स बताने वाला हूँ जो कि तुमको बहुत ज्यादा नीडेड है अभी काउंसलिंग के टाइम में, तो ध्यान से एक एक पॉइंट सुनना एंड उसके बेसिस पे ही डिसाइड करना है कि तुमको कौन सा कॉलेज और डिपार्टमेंट लेना चाहिए। टैग प्रेफर करना है नहीं करना है, देखो ये वाला पॉइंट उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, जिनका मेन्स में भी अच्छा रैंक आया है, जिनका बिट्स में भी अच्छा रैंक आया है और जिनका JEE Advanced में भी ठीक ठाक रैंक आया है, जिसके बेसिस पे उनको एक IIT भी मिल सकता है, लेकिन अच्छे IIT में सीएसई नहीं मिल रहा है। इस केस में आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना है कि तुम्हारे लिए IIT का टैग कितना मैटर करता है। NIT Tag, बिट्स का टैग और IIT Tag तीनों का अपना रेलेवेंस है, अपना इंपॉर्टेंस है। बट ये सच्चाई है कि IIT के लोग अलग तरीके से देखते हैं, चाहे तुम कहीं पे भी चले जाओ, इंडिया या फिर अब्रॉड। तो अगर तुमको लगता है कि तुम्हारे लिए IIT Tag बहुत मैटर करता है तो ऐसे केस में तुमको IIT ही चूज करना चाहिए। तुम अगर ऐसे इंसान हो जो कि कॉलेज में जाकर प्लेसमेंट पर ज्यादा दिमाग नहीं लगाने वाले, तुमको लगता है कि तुम अपना कुछ करने वाले हो, तुमको ऑन्टरप्रेन्योरशिप में कुछ करना है, तुमको खुद का कुछ खड़ा करना है, या फिर तुम्हारे हायर स्टडीज के प्लान है कि तुमको पता है यार मैं कॉलेज में जाऊं उसके बाद मुझे एमबीए ही करना है, तो ऐसे केसेस में तुम ये देख सकते हो कि तुम IIT Tag ले लो क्योंकि वो तुमको बहुत हेल्प करेगा। बट अगर तुम्हारा ऐसा है कि तुमको हाई पेइंग जॉब ही चाहिए तो शायद तुम्हारे लिए टैग इतना ज्यादा मैटर नहीं करेगा। इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे, अभी इस पॉइंट को देखते हैं। एट द सेम टाइम तुम्हारे लिए फैसिलिटीज मैटर करती है, डिपार्टमेंट मैटर करता है कि क्या पढ़ाया जा रहा है तुमको, तो तुम किसी दूसरे NIT जैसे कॉलेज में भी अच्छा डिपार्टमेंट चूज कर सकते हो। वंस अगेन इंडिया में जनरली अच्छा डिपार्टमेंट का डेफिनेशन ये होता है कि कौन से डिपार्टमेंट में प्लेसमेंट की गारंटी ज्यादा है, और ऐसे केस में सीएसई नंबर वन पे आता है। बट मेरा यह मानना है कि हो सकता है कि तुम्हारा इंटरेस्ट फिजिक्स में बहुत ज्यादा हो और इसलिए तुम्हारा इंटरेस्ट होगा कि तुम IIT Delhi से इंजीनियरिंग फिजिक्स ले लो। तो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन ये होगा कि अगर तुमको ऐसा कुछ है कि यार तुमको कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट बहुत पसंद है एंड तुम्हारे घर पे ऐसा कोई पैसों वैसों का प्रेशर नहीं है कि भाई तुमको पैकेज लेना ही है हाई, तो तुम ऐसे डिपार्टमेंट्स को भी चूज कर सकते हो जिसका सब्जेक्ट मैटर तुम्हारे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट का है, क्योंकि at the end of the day पढ़ना तुमको है, घर वालों को नहीं पढ़ना है, सोसाइटी को नहीं पढ़ना है। तो तुम पैसों की लालच में एक डिपार्टमेंट चूज कर लोगे सीएसई जैसा, बट तुमको कोडिंग में इंटरेस्ट ही नहीं है तो कोई फायदा नहीं है ऐसे में, राइट। तो अगर टैग मैटर नहीं करता है तो तुम देखो कि कहाँ पे तुमको इंटरेस्ट का डिपार्टमेंट मिल रहा है या फिर कहाँ पे तुमको प्लेसमेंट वाला अच्छा डिपार्टमेंट मिल रहा है, जैसे कि सीएसई। तो ये था हमारा पॉइंट वन अबाउट कि टैग तुम्हारे लिए कितना मैटर करता है। Now point number two, whether to prefer college और नॉट।
बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि भैया college को ज़्यादा प्रेफरेंस दे या फिर डिपार्टमेंट को। जैसा कि मैंने ऊपर वाले पॉइंट में बताया, तुम ऐसा ऑप्शन तभी चूज करो जब तुम्हारे लिए college की फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा मैटर करती है। मतलब तुमको ये मैटर नहीं करता कि तुम किस भी Branch में हो, तुमको ये मैटर करता है कि वो college तुमको कितना ज़्यादा एक्सपोजर प्रोवाइड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल वंस अगेन अगर तुमको बिजनेस करना है, ऑन्टरप्रेन्योरशिप के बारे में सीखना है, कोई और स्किल डेवलप करनी है, तुमको हायर स्टडीज के लिए जाना है, तो ऐसे केस में तुम किसी अच्छे college में जाकर अपना Branch कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, क्योंकि अच्छे college में फैसिलिटीज भी बहुत अच्छी होती है। जैसे कि मैंने IIT Delhi चूज किया था, वहाँ पे अमेजिंग फैसिलिटीज थी। इतने सारे क्लब्स थे ना कि मैं काउंट भी नहीं कर सकता शायद यहाँ बैठ के। Entrepreneurship club, even mathematics club भी एग्जिस्ट करता है, जस्ट इमेजिन। बहुत बड़े लेवल पे इवेंट्स होते हैं, रॉन्देवू, मूड इंडिगो के बारे में सबको ही जानते हैं। अब तुम्हें बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो बोलेंगे अरे भैया आप जानते नहीं मैं बहुत स्टड हूँ, मैं कोई टॉप college चूज करूंगा, कोई लोअर डिपार्टमेंट ले लूंगा और फिर फर्स्ट ईयर में मेहनत करके डिपार्टमेंट चेंज कर लूंगा। अगर तुम इस बेसिस पे college सेलेक्ट कर रहे हो तो I will suggest कि थोड़ा सा सोच लेना, क्योंकि ये डिपार्टमेंट चेंज जो है ना इतना ज़्यादा ईजी नहीं होता। बहुत कम बच्चे ही ऐसे होते हैं, चाहे कितना ही इंटेलिजेंट तुम हो, जो डिपार्टमेंट चेंज कर पाते हैं। अब इस पॉइंट को एक्सप्लेन करने के लिए मान लेते हैं तुम्हारा एडवांस में रैंक 5000 था और तुमको IIT Delhi या फिर मुंबई या फिर मद्रास ही लेना है, क्योंकि ये टॉप के IITs है। तो इन IITs को चूज करने के लिए तुम अपना डिपार्टमेंट कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो। You can choose a department like textile और Chemical Engg, क्योंकि ये लोअर डिपार्टमेंट्स है, तुमको इन कॉलेजेस में ये डिपार्टमेंट्स इजिली मिल सकते हैं as compare to other departments. Now point number 3, when to prefer branch. कि अरे भैया college तो मैंने प्रेफर कर दिया, बट Branch को प्रेफरेंस कब देना है, किस केस में Branch पे मुझे ज़्यादा दिमाग लगाना है, ध्यान से सुनना है पॉइंट। तुमको अगर ये श्योर है कि तुमको किस चीज़ में इंटरेस्ट है, फॉर एग्जांपल अगर तुमको फिजिक्स में ही इंटरेस्ट है, तुमको लगता है कि तुमको फिजिक्स में पीएचडी करनी है, तो you should go for engineering physics जैसा डिपार्टमेंट। वहाँ पे ये क्वेश्चन मत करना कि यार मेरा टॉप college नहीं है, IIT Delhi नहीं है, iit bombay नहीं है, नहीं। अगर तुम्हारा डिपार्टमेंट का क्लियर है तुमको क्या चाहिए जिंदगी में, तुमको क्या पढ़ना है, क्या पढ़ने में तुमको मजा आता है, घर वालों से प्रेशर नहीं कि बेटा बहुत ज़्यादा पैसे कमाने हैं, तो ऐसे केस में चूज दैट डिपार्टमेंट जो कि तुम्हारे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट का है। वंस अगेन अगर तुम ऐसे बच्चे हो जिसके लिए पैकेज बहुत मैटर करता है कि यार जिंदगी में ना मुझे पैसे अच्छे से कमाने हैं ताकि मैं घर वालों को सपोर्ट कर सकूँ, अपने लोन्स चुका सकूँ, तो तुम डेफिनेटली सीएसई जैसे ग्रोइंग डिपार्टमेंट को चूज करो, क्योंकि सीएसई एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि ऑलमोस्ट हर college में प्लेसमेंट की गारंटी अब तक देता आया है as compare to other departments. Example देता हूँ, JEE प्रिपरेशन के टाइम में मेरा एक फ्रेंड था जिसको शुरू से इंटरेस्ट था मैकेनिक्स में, उसको मैकेनिकल डिपार्टमेंट में, Chemical Engg में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था शुरू से ही। तो काउंसलिंग के टाइम पे भी ना अपने रैंक के अकॉर्डिंग उसने मैकेनिकल इंजीनियरिंग को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दे रखा था और उसने फाइनली मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही पढ़ी। वहीं दूसरी तरफ अगर तुम ऐसे बच्चे हो जिसका ऐसा है यार कि मुझे पता नहीं मुझे कौन सा डिपार्टमेंट चूज करना चाहिए, क्योंकि मेरा सच किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, मैंने कभी एक्सप्लोर ही नहीं किया कि कौन सा डिपार्टमेंट क्या होता है, तो मुझे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, आप मुझे भैया सीएससी पढ़ने दोगे मैं पढ़ लूँगा, मैकेनिकल पढ़ने दोगे मैं पढ़ लूँगा। और तुम ऐसे बच्चे हो जिसको एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी ज़्यादा कोई इंटरेस्ट नहीं है, तुम पढ़ने वाले बच्चे, तुमको पढ़ना पसंद है, तो ऑफकोर्स ऐसे केस में तुमको टॉप Branch लाइक सीएससी ही चूज करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे तुम्हारा प्लेसमेंट तो एटलीस्ट सिक्योर रहेगा बिना किसी टेंशन के। तो बेसिकली भैया अगर आपको मान लेते हैं मेंस में दस हज़ार रैंक भी आ रहा है और आपको एडवांस में अच्छा रैंक आया है नहीं आया पता नहीं, बट आपको मेंस के रैंक के बेसिस पे आपको किसी अच्छे college में, जिस भी college है अच्छा सा डिसेंट सा NIT, वहाँ पे आपको सीएससी मिल रहा है, बट आपको एडवांस के रैंक के बेसिस पे आपको कहीं पे भी सीएससी नहीं मिल रहा है, तो आपको I will suggest कि सीएससी चूज करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो आपको IIT पटना में बहुत लोअर डिपार्टमेंट मिल रहा है और आपको एनएसयूटी दिल्ली जो कि बहुत अमेजिंग college है वहाँ पे सीएससी मिल रहा है और आपके लिए जॉब मैटर करता है, आपके लिए पैकेज मैटर करता है, तो आपको एनएसयूटी Delhi में जाके सीएसई ले लेना चाहिए। तो सवाल करो खुद से कि पैसे कितने मैटर करते हैं, करियर सिक्योरिटी कितनी मैटर करती है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में कितना इंटरेस्ट है, बिजनेस में कितना इंटरेस्ट है, ओवरऑल ग्रोथ में कितना इंटरेस्ट है, एक्सपोजर कितना चाहिए, और उसके बेसिस पे डिसाइड करो कि Branch को प्रेफरेंस देना है या नहीं देना है। Point number four, you don't have a choice because of your rank. अगर तुम्हारा केस ऐसा है कि तुम्हारी रैंक इतनी ज्यादा लो है कि तुम्हारे पास कोई अमेजिंग ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं है, फॉर एग्जाम्पल तुमको कोई गवर्नमेंट college मिल ही नहीं रहा है, ऐसे केस में तुम प्राइवेट college को भी चूज कर सकते हो जो कि तुमको सूट करता है in terms of the fee, location, facility, depending on कि वहाँ पे सीएससी अवेलेबल है या नहीं है, वो सब तुम चेक करके एक अच्छा प्राइवेट college भी चूज कर सकते हो। अगर तुम प्राइवेट college चूज कर रहे हो तो मैं तुमको यही रिकमेंड करूंगा कि तुम सीएससी ही लेने का कोशिश करना, क्योंकि प्राइवेट college का सीन ऐसा है ना कि प्लेसमेंट एज सच बाकी कॉलेजेस के कंपेयर में, IITs के कंपैरिजन में इतने अच्छे नहीं होते हैं। एट द सेम टाइम बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं लाइक बिट्स जो कि किल कर देते हैं। We have new age colleges like Newton School as well, but in colleges में भी आई विल रिकमेंड कि तुम सीएसई को चूज करो, क्योंकि इसको चूज करने से तुम्हारा प्लेसमेंट सिक्योर हो जाता है। बट हाँ, वंस अगेन अगर तुम्हारा श्योर है कि तुमको जॉब नहीं ही करना है तो तुम बाकी डिपार्टमेंट्स भी चूज कर सकते हो। इसके साथ साथ क्योंकि तुम प्राइवेट college चूज कर रहे हो तो तुम्हारे पास बहुत सारे ऑप्शन है प्राइवेट कॉलेजेस के, राइट। तो आई विल रिकमेंड कि तुम एक ऐसा college चूज करो जो कि किसी मेजर सिटी के काफी नजदीक हो, जैसे कि दिल्ली, जैसे कि मुंबई, क्योंकि उसका भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता है इन टर्म्स ऑफ एक्सपोजर, जो कि तुमको मैंने वीडियो के स्टार्ट में ही समझाया था अपने केस में। तुम्हारे पास new age colleges like Newton School का भी ऑप्शन अवेलेबल होता है मार्केट में, उसके बारे में मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ बहुत बार, उसको भी डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो, जहाँ पे तुमको इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स पढ़ाते हैं, IITians ने उसको फाउंड किया है। इसके साथ साथ हमने दो स्पेशल वीडियो बना रखी है जिसमें हमने बात करा है top thirty private colleges of India के बारे में। उन दोनों वीडियोस को भी डेफिनेटली चेकआउट करना, तुमको आइडिया लग जाएगा कि कौन से स्टेट में कौन से प्राइवेट कॉलेजेस है जो कि बहुत ही अच्छा फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, किसकी फी कितनी है, तुमको कौन सा college चूज करना चाहिए। तो गाइज इस पूरे टॉपिक को, इस पूरे सिनारियो को कि तुमको किस college में जाना है, कौन सा डिपार्टमेंट चूज करना है, उसको बहुत ही सीरियसली लेना, क्योंकि ट्रस्ट मी गाइज, अगर तुमको कोई ऐसा कह रहा है कि college मैटर नहीं करता, डिपार्टमेंट मैटर नहीं करता, तो वो तुमको बहुत ही ज़्यादा झूठ बोल रहा है, क्योंकि तुम्हारा पूरा चार साल पाँच साल college में ही बीतने वाला है। तो college कैसा है, उसका माहौल कैसा है, फैकल्टी कैसी है, सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो सोच समझ के ये डिसीजन लेना कि तुम कौन से college में जा रहे हो। तो अच्छा खासा टाइम स्पेंड करो काउंसलिंग प्रोसेस को बहुत ही स्मूथ बनाने में। मैं इस चैनल पे फोर हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स अभी करने वाला हूँ, इसलिए बहुत सारे ऐसे वीडियोस लेने वाला हूँ जो कि तुम्हारे काउंसलिंग प्रोसेस को, तुम्हारे college selection process को बहुत ही ईजी बनाने वाले हैं, बहुत स्मूथ बनाने वाले हैं। तो मेक श्योर कि तुम इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अपने भाई बहन को रिकमेंड करो, ताकि तुम्हारा और उनका बहुत ज़्यादा फायदा हो सके। और मैं इस चीज़ का दावा करता हूँ कि अगर तुम मेरे कंटेंट को फॉलो करते हो तो इवन दो तुम IIT में ना जाओ, तुम जिस भी college में लैंड अप करोगे ना, मेरी बातों को सुन के ट्रस्ट मी तुमको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, तुमको करियर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलेगी। Because I trust you and I know that all you need is good guidance and hard work. कुछ भी डाउट है तुम्हारा college रिलेटेड, प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना। I definitely try to come up with a new video very soon. This is iqlipse nova signing off. See you in the next video super soon. All the best.